हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आप ही के YouTube channel stock market updates में। जो भी साथी हमारे इस चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं वो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Suncare traders limited share के बारे में। आज इस स्टॉक ने अपने मीन्स आज इस कंपनी ने अपने Q3 के नंबर्स पेश किए हैं। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि कैसे रहे कंपनी के नंबर्स और इन फ्यूचर इन नंबर्स का कंपनी पर क्या हो मीन्स इफेक्ट पड़ सकता है। उससे पहले अगर मैं आज के दिन की बात करूं तो आप देख सकते हैं स्टॉक में अपर सर्किट देखने को मिला है। पिछले पाँच दिन की बात करें तो पाँच दिन में शेयर में लगभग दस परसेंट पौने दस परसेंट की गिरावट है। एक मंथ की बात करें तो आप देख सकते हैं शेयर में जो तेज़ी आई थी उसके बाद से शेयर में अब हमें गिरावट देखने को मिली है। बट अभी आगे मीन्स जो रिजल्ट आए हैं उसके बाद से अब शायद से इसमें हम देखेंगे कि क्या इसमें तेज़ी आएगी या इसमें मंदी आएगी। आगे अभी हम रिजल्ट्स के बाद इसमें डिस्कस करेंगे। छः मंथ की बात करें तो छः मंथ में तो आप देख ही सकते हैं क्या ज़बरदस्त 288 परसेंट के रिटर्न्स हैं। वहीं अगर मैं एक साल की बात करूं तो एक साल वाले भी दो सौ बासठ परसेंट के रिटर्न्स इस कंपनी में कमाकर बैठे हैं। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको कंपनी के सीधा नंबर्स पर लेकर चलता हूं। आप यहां देख सकते हैं। थोड़ा सा दो साथियों नंबर्स को आपको ध्यान से पढ़ना होगा क्योंकि नंबर पढ़ने में भी काफ़ी चीज़ें हम मिस्टेक्स करते हैं और काफ़ी चीज़ें हम इसमें मिसिंग कर देते हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ थोड़ा विजिबिलिटी अपनी मीन्स वीडियो की आप बढ़ा सकते हैं तो आपको और अच्छी तरह ये दिख सकेगा। सबसे पहले आप रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस देख सकते हैं, 267 ये रहा है जो कि लास्ट क्वार्टर में 274 था। तो आप देख सकते हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर जो नेट सेल है या रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस है उसमें हल्की सी मामूली सी गिरावट आई है। बट अगर लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में बात करें तो रिवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन जो है वो 97 था। तो आप देख सकते हैं ईयर ऑन ईयर काफ़ी ज़्यादा यहाँ उछाल हमें देखने को मिल रहा है। वहीं अदर इनकम आप देख सकते हैं इस क्वार्टर में 24 रही है जो कि लास्ट क्वार्टर में 130 थी। तो आप देख सकते हैं दोस्तों अदर इनकम लास्ट क्वार्टर में ज़्यादा थी, इसीलिए जो टोटल रिवेन्यू है वो लास्ट क्वार्टर का हमें ज़्यादा देखने को मिल रहा है। और इसीलिए मैं आप लोगों को ये चीज़ पहले ही बोल चुका हूँ कि आपको जो कंपनी के नंबर्स हैं उनको थोड़ा ध्यान से पढ़ना होगा। आगे हम देख लेते हैं टोटल एक्सपेंसेस इस क्वार्टर में 280.84 के खर्च रहे हैं जो कि लास्ट क्वार्टर में 324 के रहे थे और उससे लास्ट ईयर 125 के रहे थे। नेट प्रॉफिट आप देख सकते हैं, प्रॉफिट फॉर द पीरियड 8.64 जो कि लास्ट में 71 था और लास्ट सेम क्वार्टर में 1.14 था। देखिए दोस्तों, मैं दोबारा आपको बता देता हूँ, ये जो लास्ट क्वार्टर में ज़्यादा प्रॉफिट दिख रहा है ये सिर्फ और सिर्फ जो अदर इनकम से आया हुआ प्रॉफिट है उसको कंक्लूड करके यहाँ ज़्यादा दिख रहा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट पे हमें ज़्यादा फोकस करना चाहिए क्योंकि कंपनी जो रिवेन्यू ऑपरेटिंग प्रॉफिट से कमा रही है और जो प्रॉफिट उसके बाद कमा रही है तो वो चीज़ें हमें हमारे लिए ज़्यादा मैटर करती हैं। वहीं अर्निंग पर शेयर आप देख सकते हैं 0.01 रहा है, जो कि लास्ट क्वार्टर में 0.04 था और लास्ट ईयर में 0 था। चलिए दोस्तों, अब ये हमने यहाँ नंबर्स पढ़ लिए। मैं आपको एक वेबसाइट के माध्यम से भी ये नंबर पढ़ाने की कोशिश करता हूँ, आप यहाँ देख सकते हैं। तो यहाँ देखिए, ये अपडेट हो चुका है दिसंबर 2021। सेल्स आप देख सकते हैं 2.68, लास्ट में 2.74 थी। स्लाइटली थोड़ी सी सेल्स हमें गिरावट देखने को मिली है। एक्सपेंसेस आप देख सकते हैं 2.67 इस बार रहे हैं, जो कि लास्ट क्वार्टर में 3.03 करोड़ थे। मीन्स आप देख सकते हैं सीधा सीधा कंपनी ने जो अपने खर्च हैं उन पर काफ़ी अच्छा कंट्रोल किया है। इसीलिए ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करें जो कि लास्ट क्वार्टर में लॉस में था 0.29 करोड़ के, वो इस क्वार्टर में प्रॉफिट में आ चुका है 0.01 करोड़ का प्रॉफिट कंपनी को हुआ है। अदर इनकम जैसा मैंने आपको पहले भी बताया, लास्ट क्वार्टर में काफ़ी 1.31 करोड़ थी, इस क्वार्टर में वो डाउन है 0.24 करोड़ है। तो नेट प्रॉफिट आप देख सकते हैं 0.09। तो दोस्तों ऑपरेटिंग प्रॉफिट के लिहाज से अगर मैं नंबर्स को देखूं तो आप देख सकते हैं operating profit company last quarter में लॉस में थी। पिछले दो क्वार्टर से आप देख सकते हैं ऑपरेटिंग प्रॉफिट लॉस में चल रहा था बस, बट इस जो क्वार्टर में दिसंबर अभी 2021 में कंपनी ने अपने खर्चेज को, एक्सपेंसेस को काफ़ी हद तक कंट्रोल किया है और इसीलिए जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट है ये कंपनी का पॉजिटिव मीन्स पॉजिटिव में आता हुआ हमें दिखाई दिया है। ईपीएस आप देख सकते हैं 0.01 है। वहीं अगर मैं कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करूं तो आप देख सकते हैं कंपनी में प्रमोटर का एक भी शेयर नहीं है। वहीं पब्लिक की इसमें सौ की सौ परसेंट होल्डिंग है। आगे दोस्तों, अगर मैं थोड़ा सा चलते चलते कंपनी की हम बैलेंस शीट के बारे में भी देखें तो आप देख सकते हैं रिजर्व्स कंपनी के डाउन आते हुए हम आए, हमें दिखाई दे रहे हैं। ये कंपनी के लिए अच्छी बात नहीं है। लॉन्ग टर्म बोरोइंग कंपनी के पास 0.15 करोड़ की है। चलिए ये तो ना के बराबर है। शॉर्ट टर्म बोरोइंग भी 0.79 करोड़ है। एसेट्स अगर हम बात करें तो आप करंट एसेट्स कंपनी के देख सकते हैं। एसेट्स भी कंपनी के हमें डाउन ही आते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो ओवरऑल दोस्तों, अगर मैं मीन्स इस स्टॉक की अगर हम फाइनली जो रिजल्ट्स हैं और जो इसके पैरामीटर्स हैं उनको डिस्कस करें तो कंपनी ने इस क्वार्टर में अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो कि दो लास्ट के दो क्वार्टर से लॉस में चल रहे थे, वो इस क्वार्टर में पॉजिटिव में आए हैं। वहीं इसके अलावा सेल्स का डाटा भी कंपनी का अच्छा रहा है। सबसे बढ़िया बात इस क्वार्टर में कंपनी के लिए ये रही है कि कंपनी ने जो अपने खर्च हैं उनको कंपनी ने अच्छी तरह से कंट्रोल किया है और इसी वजह से कंपनी जो है वो प्रॉफिट में आती हुई हमें दिखाई दे रही है। दोस्तों, अभी ये जो मीन्स इस कंपनी ने अपना जो 4.01 का जो हाई लगाया था, उसके बाद से स्टॉक में हमें गिरावट देखने को मिल रही है। आप यहाँ भी देख सकते हैं। बट अभी जो रिजल्ट्स हैं कंपनी ने वो अच्छे पेश किए हैं, तो शायद से कल से हमें इस स्टॉक में अच्छी खासी रैली टुवर्ड्स दी फोर के लेवल तक जाती हुई दिखाई दे सकती है। और अगर ये स्टॉक चार के लेवल को क्रॉस कर जाता है तो हमें इसमें अच्छी खासी और भी तेज़ी देखने को मिल सकती है। बट दोस्तों, मैं आपको दोबारा, जैसा मैं अपनी हर वीडियो में आपको सजेस्ट करता हूँ, आप लोग लोन लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक में निवेश की इन्वेस्ट कीजिए, क्योंकि आप यहाँ भी रिजल्ट देख सकते हैं। एक साल में काफ़ी उतार चढ़ाव भी कंपनी में रहे हैं, बट फाइनली जिन भी साथियों ने एक साल होल्ड किया है उनके रिटर्न्स आप देख सकते हैं कितने ज़बरदस्त कंपनी में रिटर्न्स मिले हैं। आपको क्या कैसे लगे Suncare traders के रिजल्ट, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।